MS Word में किसी picture को Crop कैसे करते हैं? सबसे पहले तो हमारे पास picture होनी चाहिए जिसे हम Crop कर सकें। MS Word में picture कैसे इंसर्ट कराते हैं हम? हम जाएंगे इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में आपको यहाँ ऑप्शन मिलता है पिक्चर्स, इस पर आप क्लिक करेंगे और अपने पीसी में मौजूद कोई भी picture यहाँ से इंसर्ट करा लेंगे। फॉर एग्जांपल मैं ये picture यहाँ इंसर्ट करा लेता हूँ और ये हमारे डॉक्यूमेंट में इंसर्ट हो जाएगी कुछ इस तरीके से। ये साइज में काफ़ी बड़ी है तो हम इसका साइज यहाँ से कम कर लेंगे। कॉर्नर पर जाएंगे, क्लिक करेंगे और इसका साइज हम ऐसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिलहाल हम इतना साइज ले लेते हैं ताकि इसे अच्छे से देख सके, इस पर crop option यूज़ कर सके। जैसे ही आप picture इंसर्ट कराते हैं, उस पर क्लिक करते हैं, आपकी एक और टैब यहाँ पर ओपन हो जाती है फॉर्मेट नाम से। format tab में हम बाकी सारे ऑप्शन अब तक सीख चुके हैं सिवाय Crop के। Crop option से हम इस picture को Crop कर सकते हैं। Crop करना क्या होता है, मान लीजिए इस पूरी picture में मुझे सिर्फ इस डायरी की picture चाहिए, मुझे ये पूरी picture नहीं चाहिए, सिर्फ ये डायरी चाहिए, तो मैं इस picture को कट कर लूंगा, सिर्फ इस डायरी को छोड़ दूंगा। उसी को हम Crop करना कहते हैं। लेकिन ये करना कैसे है, ये टूल हमें अलाउ करता है ऐसा करने के लिए। आप इस पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, crop option पर क्लिक करते हैं, आप ये picture के चारों ओर देखिए कुछ एरोज नजर आते हैं, कुछ डॉट से नजर आते हैं, सिंबल आ गए हैं। इन्हें आप एडजस्ट करके अपनी picture को Crop कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। क्लिक करेंगे, ऐसे लेके जाएंगे, हमें जितना एरिया चाहिए यानी कि जितनी picture हमें चाहिए उसे आप ऐसे एडजस्ट कर लेंगे। ये जो हाईलाइटेड एरिया नजर आ रहा है ये हमें दिखा रहा है कि सिर्फ इतनी picture बचेगी, बाकी सब Crop हो जाएगी, कट जाएगी, डिलीट हो जाएगी। ठीक है, तो इन एरोज के जरिए मैं इसे बता सकता हूँ कि मुझे अपनी picture को कितना और कहाँ से Crop करना है। तो ये डिसाइड हो गया। अब आप इसे Crop कैसे करेंगे, हमने डिसाइड तो कर लिया एरिया, लेकिन Crop होगा कैसे, उसके लिए आप एक बार इस Crop बटन पर क्लिक कर सकते हैं या कीबोर्ड पर एंटर बटन प्रेस कर सकते हैं और आपकी ये picture Crop हो जाएगी। इसे अंडू कर देते हैं ताकि हम कुछ बाकी ऑप्शन भी यहाँ सीख सकें। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, format tab पर जाते हैं, आपको ऑप्शन तो मिल जाता है Crop करने के लिए, लेकिन इस एरो पर क्लिक करते हैं तो उसके साथ आपको कुछ और ऑप्शंस भी मिलते हैं। इन ऑप्शंस का क्या यूज है, Crop तो हमने सीख लिया, लेकिन बाकी ऑप्शन कहाँ काम आते हैं, जैसे कि crop to shape, यानी कि किसी शेप में इसे Crop कर दे। अभी तो हम सिंपल तरीके से इसे Crop कर रहे हैं, किसी भी रेक्टेंगल या स्क्वायर शेप में इसे Crop कर ले रहे हैं, है ना। लेकिन अगर आपको किसी शेप में इसे Crop करना हो तो आप कैसे कर सकते हैं, आप crop option पर जाएंगे, इस छोटे से एरो पर क्लिक करेंगे और यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाता है crop to shape. इस पर अपना माउस कर्सर लेके जाते हैं तो ये आपको मौजूद सारी शेप शो कर देगा और यहाँ से आप अपनी पसंद की कोई भी शेप ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं ये हार्ट ले लेता हूँ और मेरी ये picture हार्ट शेप में कुछ इस तरीके से क्रॉप हो जाएगी। आप जो शेप चाहें यहाँ से ले सकते हैं अपनी पिक्चर को क्रॉप करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ से स्टार लेना चाहें तो स्टार भी ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद आए आप ले सकते हैं। यहाँ से 12 पॉइंट स्टार ले लेता हूँ, क्लिक करते हैं तो देखिए मेरा स्टार शेप में यहाँ पर पिक्चर जो है क्रॉप हो चुकी है। इसे अंडू कर देते हैं ताकि हम बाकी अपने ऑप्शंस को सीख सकें। वापस जाते हैं क्रॉप ऑप्शन पर, एरो पर क्लिक करते हैं। यहाँ अब ऑप्शन मिलता है मुझे एस्पेक्ट रेशियो, यानी कि किसी रेशियो के अकॉर्डिंग मुझे इस पिक्चर को क्रॉप करना हो तो वो मुझे यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर बने बनाए कुछ रेशियो हैं जिनकी हेल्प से आप अपनी पिक्चर को क्रॉप कर सकते हैं, जैसे कि टू बाई थ्री या थ्री बाई फोर। आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये उसी रेशियो के अकॉर्डिंग आपके पिक्चर को सेट करके दे देगा क्रॉप करने के लिए। आप यहाँ से जो चाहे वो रेशियो चुन सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे वन बाय वन का रेशियो मैं लेता हूँ तो हम सबको पता है वन बाय वन यानी कि लंबाई और चौड़ाई या कहे विड्थ और हाइट एक समान हो जाएगी, यानी कि परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। और ये आपको ऐसे क्रॉप करने के लिए अपनी पिक्चर को ऐसे सिलेक्ट करके दे देगा। अगर आप ऐसे इसे क्रॉप करना चाहते हैं तो या तो क्रॉप बटन पर एक बार क्लिक कर दीजिए, या जैसे कि मैंने बताया कीबोर्ड पर एंटर बटन प्रेस कर दीजिए और ये उसी रेशियो में आपकी पिक्चर को क्रॉप कर देगा। इसे फिर से अंडू कर देते हैं ताकि हम बाकी ऑप्शंस को समझ सके। ठीक है, वापस जाते हैं format tab पे, क्रॉप ऑप्शन पर, और इस बार हमें यहाँ पर दो ऑप्शन मिल रहे हैं जो कि है फिल एंड फिट। फिल और फिट ऑप्शन कहाँ काम आते हैं वो देखते हैं। मान लीजिए आपने अपनी पिक्चर को ऐसे क्रॉप करने के लिए सेट कर लिया, इसका एरिया आपने सेट कर लिया कुछ इस तरीके से। ठीक है, अब आप जाते हैं क्रॉप ऑप्शन पर और चूज करते हैं फिल ऑप्शन, तो ये क्या करता है, आपके क्रॉप के एरिया को छेड़ता नहीं है, उसकी हाइट विड्थ उतनी ही रखेगा, लेकिन उसके अकॉर्डिंग आपकी पिक्चर को सेट कर देगा। हमने क्योंकि एक तरह से वर्टिकल शेप सिलेक्ट की थी अपने क्रॉप के लिए, तो इसने क्या किया, वर्टिकली यानी कि इसकी हाइट को हमारे उस क्रॉप एरिया के अकॉर्डिंग इसने सेट कर दिया है ताकि इसकी हाइट ये कंप्लीटली कवर कर ले। लेकिन अगर आप चूज करते हैं फिट ऑप्शन, तो ये क्या करेगा, इस पूरी पिक्चर को इस शेप के अंदर जो एरिया आपने सिलेक्ट किया क्रॉप के लिए उसमें सेट कर देगा। अगर विड्थ के अकॉर्डिंग सेट होती नजर आएगी तो विड्थ के अकॉर्डिंग उसको सेट कर देगा, अगर हाइट के अकॉर्डिंग सेट होती नजर आएगी तो उसे हाइट का अकॉर्डिंग आपकी इस क्रॉपिंग एरिया में इसको सेट कर देगा। और ऊपर और नीचे इसने देखिए खाली स्पेस छोड़ दिया ताकि ये अकॉर्डिंग टू विड्थ आपकी पूरी पिक्चर इस शेप के अंदर, इस एरिया के अंदर फिट हो जाए। अब अगर आप इससे संतुष्ट हैं, आप चाहते हैं इसका साइज छोटा होकर ऐसे क्रॉप हो जाए, तो आप एंटर बटन प्रेस कर देंगे और ये क्रॉप हो जाएगी। ठीक है, तो ये तो ऑप्शन था हमारा फिल एंड फिट, लेकिन इसी के साथ आपको कुछ और ऑप्शंस भी यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं।
जैसे कि यहाँ पर हमें साइज का ऑप्शन दिया गया है जिससे आप अपनी पिक्चर की साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमें पता है हम अपनी पिक्चर के साइज को यहाँ से भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप यहाँ से क्लिक करेंगे और इसे ड्रैग करेंगे या इसे पास लेके जाएंगे तो ये छोटा भी हो जाएगा, है ना। लेकिन अगर आप पॉइंट बाय पॉइंट एक एक सेंटीमीटर के हिसाब से इसकी विड्थ को या इसकी हाइट को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। जैसे कि इस वक्त इसकी हाइट हमें शो हो रही है 5.85 सेंटीमीटर। अगर आपको इसकी हाइट बिल्कुल 6 सेंटीमीटर चाहिए तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। आप यहाँ पर टाइप कर देंगे 6, हिट कर देंगे एंटर, और इसकी हाइट प्रॉपर 6 सेंटीमीटर हो जाएगी। इसके अकॉर्डिंग आपकी विड्थ भी अपने आप सेट होती रहेगी, क्योंकि ये इसका परफेक्ट रेशियो कायम रखेगा। हाइट के अकॉर्डिंग विड्थ और विड्थ के अकॉर्डिंग हाइट को मेंटेन रखेगा। वरना क्या होगा, एक साइड ज़्यादा खिंच जाएगी जबकि दूसरी साइड वैसी की वैसी रह जाएगी, जिससे हमारी पिक्चर खराब हो जाएगी। इसलिए अगर आप वन बाय वन इसकी हाइट बढ़ाते हैं तो उसका रेशियो मेंटेन रखते हुए विड्थ भी अपने आप बढ़ जाएगी। ये देखिए, जैसे मैं यहाँ से पॉइंट बाय पॉइंट बढ़ाता हूँ इसकी हाइट को तो मेरी विड्थ भी अपने आप बढ़ती जा रही है, ये देखिए, है ना। और इसी तरह अगर आप विड्थ को कम या ज़्यादा करेंगे तो वो उसकी हाइट को मेंटेन करते हुए उसे भी कम या ज़्यादा कर देगा। तो ये थे आज के हमारे ऑप्शन क्रॉप एंड साइज, और इसी के साथ आपकी फॉर्मेट टैब आज कंप्लीट हो चुकी है। तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें आपने format tab में मौजूद लास्ट ऑप्शन Crop सीखा। अगर आपको आज की हमारी क्लास यानी कि वीडियो पसंद आई, लाइक कीजिए, और अगर आप पढ़ने लिखने के सफ़र पर हमारे साथ ऐसे ही बने रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने सवाल और सजेशंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। जल्द मिलेंगे आपसे अपनी अगली क्लास में, तब तक जो सीखा उसकी प्रैक्टिस कीजिए। Bye bye.